नमस्कार, आज का टोपिक है कारे यानि वर्क, कारे को सधारण भासा में काम भी कहा जाता है हम सबी परत्य क्दिन बहुत सारे कारे करते हैं firearm, लेकिन आज मैं आप लोग को कारे को सधारण भासा में समझाओंगा इसलिए आप पूरा वीडियो ध्यान से देखेगा, और कारी को समझने से पले मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ विस्थापन क्या है यानि कि what is displacement विस्थापन यानि displacement किसी वस्तु के एस्थान में पडिवर्तन को विस्थापन करते है इसे एस द्वड़ा सुचित किया जाता है यह एक सदीस रासी है इसका एसाई मात्रप मीटर होता है यानि कि उधारन के तोर पर समझे तो मालीजी यहाँ पर एक फुटबॉल है यह होगे आपका फुटबॉल और मैंने इस पर एफ बल लगाया तो यह फुटबॉल यहाँ से चल कर यहाँ पर पहुंच गया तो हम क्या देख रहा है कि फुटबॉल के इस थान में परिवर्तन हो गया यानि कि फुटबॉल यहां पे था और यहां पर आ गया तो हम कहेंगे कि फुटबॉल एस्तनांतरित हो गया यानि कि जितने मीटर से एस्तनांतरित होता है कोई वस्तु जितने मीटर से एस्तनांतरित होता है इसको कहा जाता है बिस्थापन और जब वस्तु में भी स्थापन होता है तो कार्ज होता है और आगे चलते हैं माली जी यहाँ पर एक दिवाल है यह हो गया आपका दिवार और इस पर मैंने एप बल लगाया तो दिवार पर जब मैंने बल लगाया तो दिवार भी स्थापित नहीं होगा तो जब दिवार भी स्थापित नहीं होगा, यानि दिवार के स्थान में कोई पडिवर्तन नहीं होगा, तो यहाँ पे भी स्थापन का मान क्या होगा? सुन्ने होगा, और कार्ज का भी मान क्या होगा? सुन्ने होगा और आगे अब हम चलते हैं कार्ज क्या है और कार्ज के बारे में समझते हैं कार्ज यानि वर्ट किसी वस्तु पर लगाया गया बल और उस वस्तु में विस्थापन के गुनानफल को कारे करते हैं इसे W द्वारा सुचित किया जाता है या एक अदीश रासी है इसका SI मातरक जूल या निूटन मीटर तथा CGS मातरक अर्ग होता है यानि कि फर्मूला होता है कि कार्ज बराबर बल गुने 20 थापन देखिए परिभासा में लिखा कि किसी वस्तु पर लगाया गया बल और उस वस्तु में 20 थापन के गुनानफल तो बल और 20 थापन के गुनानफल हो गया यानि कि W बराबर F गुने S और एक जूल बराबर दस के पाउर साथ अर्ग होता है अब आगे हम समझते हैं कार्ज की माप कार्ज की माप दो एस्थिदियों में ग्याद की जाती है पहला एस्थिति है कि जब इस्थापन और बल की दिशा एक हो यानि कि जब इस्थापन और बल की दिशा एक हो तो W बराबर F होता है यानि कि कार्ज बराबर बल गुने इस्थापन और दूसरा एस्थिति है जब बल इस्थापन के साथ ठीटा कोन बनाता है तो यहाँ पे होता है W बराबर F स कोस ठीटा और आगे हम समझते हैं कि कार्ज का मान कीन कीन एस्तितियों में सुन्ने होता है कार्ज तीन एस्तितियों में सुन्ने होता है पहला एस्तिति है कि जब F बराबर 0 अर्थात वस्तु पर आरोपित बल सुन्ने हो और दूसरा स्थिति है जब S बराबर 0 अर्थात बल द्वारा उत्पन बिस्थापन सुन्ने हो यानि कि हम बल लगाने से यदि किसी वस्तु के स्थान में परिवर्ता नहीं होता है यानि बिस्थापन नहीं होता है तो वहाँ पे भी कार्ज कमान क्या होगा सुन्ने होगा और तीसरा है कि जब theta ब्राबर 90 degree अर्थाथ जब बल और बिस्थापन की दिशा प्रस्पर लंबवत हो यानि कि बल और बिस्थापन की दिशा प्रस्पर 90 degree पर होगा तो वहाँ पे भी कार्ज का मान सुन होता है वो कैसे होता है तो ध्यान दीजिए यहाँ पर होता है फर्मूला कि w बढ़ाबर fs cos theta तो जब हम मान रखेंगे f-as और cos 90 degree तो जब इसका value रखेंगे f-as और cos 90 degree का मान होता है सुनें तो यहाँ पर 0 रख देंगे तो यह total w बढ़ाबर कितना हो गए जीरो से multiply करेंगे तो सब 0 हो जाएगा तो यहाँ कि w बढ़ाबर 0 यहाँ का मान सुने होता है कब जब बल और 20 थापन की दिशा प्रस्पर लंबवत होता है तब अब हम आगे चलते हैं इस पर कुछ सवाल बनाते हैं और समझाते हैं सवाल नमर एक है यदि एक घोरा 20 नूटन के बल से गारी को 5 मीटर तक खीचता है तो घोरे द्वारा किया गया कार्ज निकालें यानि कि हम सवाल में देख रहे हैं कि F का मान दे रहा है 20 नूटन और S का मान दे रहा है यानि 20 थापन का मान दे रहा है 5 मीटर और किया गया कार्ज निकलना है मैंने बताया कि कार्ज का मान दो स्थितियों में निकलता है एक W ब्रावर Fs और एक होता है फर्मूला W ब्रावर Fs कॉस थिटा जब बल और 20 थापन के बिच कोन का मान दिया रहेगा तो यहां पर लिखेंगा W ब्रावर Fs यानि कि F का लिखेंगे 20 निउटन बल दे रहा है और S का मान दे रहा है 5 मीटर तो 20 पचे 100 100 निउटन मीटर या इसको अमलिग सकते है 100 जूल कार्ज का मान कार्ज का SI मात्रप निउटन मीटर या जूल भी होता है तो यही होगे आमारा एंसर अब आगे चलते हैं दूसरा सवाल है कि जब एक गारी पर 20 निउटन का बल आरोपित किया जाता है तो 500 जूल कार्ज संपन होता है गारी द्वारा तै की गई दूरी निकले अर्थात 20 थापन निकलना है तो सवाल में हम देखेंगे F बराबर दे रहा है 20 निउटन और किया गया कार्ज यानिक W का मान है 500 जूल तो हम फर्मूला वहीं लगाएंगे W बराबर F गुने S और 20 थापन का मान पुछ रहा है यानि तै की गई दूरी तो S बराबर W बटा F और W का मान कितना है 500 और F का भाईलू है 20 निउटन तो यहाँ पे कटा देंगे हम 10 से 10 कर जाएगा और 2 से यह 25 बर में कर जाएगा यानिकि हो गया 25 मीटर यानिकि तै की गई दूरी हो गया 25 मीटर और यह हमारा एंसर हो गया सवाल नमर 3 है 30 निउटन का बल एक वस्तू पर लग कर उसमें 10 मीटर का बिस्थापन उत्पन करता है यदि बिस्थापन और बल की दिशा के बीच का कोन 60 दिगरी हो तो किये गए कार्ज की गणना करें यहनिकि हम सवाल में यहाँ पर देख रहा है कि F कमान F ब्राबर दे रहा है 30 निउटन और इसमें 20 थापन दे रहा है F S F S कोस्ट थीटा और इसमें मान रख देंगे हम F का बाहलू है 30 निउटन 30 गुने बिस्थापन का बाहलू है 10 और कोस्ट थीटा यानि कोस्ट 6 डिगरी गुना करेंगे हम 30 गुने 10 गुने और कोस्ट साथ डिगरी का मान होता है 1 बटा 2 और कटा देंगे हम 2 पचे 10 और गुना जब कर लेंगे तर 30 पचे 150 यानि कि हो गया 150 जूल और यही होगी हमारा एंसर दोस्तों मुझे उमीद है कि आप लोग कार्ज को अच्छी तरह से समझ गए होगे अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा तब तक हम मिलते हैं अगले वीडियो में